Hi friends, VIRAL TECH channel में आप सबका फिर से स्वागत है। हम लोग 1830 सब्सक्राइबर्स के आसपास पहुँच चुके हैं, तो तहे दिल से आप सबको दिल से thank you और आशा करता हूँ आपको मेरा चैनल ऐसे ही भरपूर मनोरंजन देता रहेगा। तो जुड़े रहिए चाहे जो भी हो। आज मैं एक फ़ोन के बारे में बात करना जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत से फ्रेंड्स हैं मेरे जो इस बजट में एक फ़ोन लेना चाहते हैं और बहुत दिन से मुझे पूछ रहे थे, तो मैं सोचा ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक बार इसके बारे में मैं वीडियो बना ही लेता हूँ। यह है S21 FE 2023 edition Samsung का। बहुत ही पॉपुलर फ़ोन है, या कि मैं बोल सकता हूँ बहुत ही पॉपुलर फ़ोन था 2021 में जब ये लॉन्च हुआ था। 2021 में ये जब लॉन्च हुआ था तब ये सैमसंग का एक्सिनोस वेरिएंट के साथ आता था। एक्सिनोस वेरिएंट अगर मैं आपको बोलूं तो ओल्ड सैमसंग एक्सिनोस था 2100, 5G processor था, लेकिन बहुत ही अच्छा फ़ोन था, लेकिन 2021 के हिसाब से। सैमसंग ने क्या किया है, 2023 अभी जो चल रहा है ये है जुलाई महीना, सेम वही फ़ोन को सैमसंग ने रीब्रांडेड करके एक नया चिप दे के प्राइसिंग बढ़ा के लॉन्च किया है। मैं आपको बता रहा हूँ वीडियो में। पहले जो फ़ोन आता था S21 FE 2021 edition, उसमें था सैमसंग का एक्सिनोस 2100 प्रोसेसर। अभी जो कंपनी ने किया है, स्पेसिफिकेशन सब कुछ ऑलमोस्ट सेम है, सिमिलर डिज़ाइन है, सिमिलर डिस्प्ले है, 120 हर्ट्ज का आपका dynamic AMOLED display, camera setup भी एकदम सेम है, 12 मेगापिक्सल का ट्रिपल रेयर कैमरा, 32 मेगापिक्सल का front camera, similar software experience भी आपको मिलेगा, 13 Android out of the box है, वन you आई पे ये रन करता है, साढ़े चार हज़ार एम एच की बैटरी है, 25 वाट का चार्जर ये सपोर्ट करेगा, लेकिन बॉक्स के अंदर में आपको कोई भी चार्ज, चार्जर नहीं मिलेगा, वो आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। और 99% अगर आप देखो तो सिमिलर स्पेसिफिकेशंस है अगर आप 2021 के साथ कंपेयर करते हैं तो।
गजब बेइज्जती है।
दो मेजर चेंजेस जो किए गए हैं वो है प्रोसेसर और दूसरा जो है वो बेस वेरिएंट, स्टोरेज वेरिएंट।
प्रोसेसर की अगर मैं बात करूँ तो पहले जैसे मैंने आपको बताया, ये पहले आता था सैमसंग का एक्सिनोस 2100 प्रोसेसर के साथ। अभी इसको कंपनी ने SNAPDRAGON 888 में चेंज किया है। पहले क्या था, स्टोरेज वेरिएंट जो आता था वो एट वन ट्वेंटी एट आता था 2021 में। तब तो 2021 में आठ जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी काफ़ी माना जाता था। लेकिन 2023 में कम, कंपनी ने एक थोड़ा बहुत अच्छा काम किया है कि स्टोरेज कर दिया है आठ जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी मेमोरी।
हाय हाय इतना सुकून।
लेकिन बात यही है कि वही पुराना फ़ोन को इंडिया में कंपनी ने रीपैकेज करके पचास हजार के दाम पे, जी हाँ, 2023 जुलाई में पचास हजार रुपए के दाम पे इन्होंने ये फ़ोन को लॉन्च किया है।
तुम्हें शर्म है कुछ?
मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो जब 2021 में सैमसंग ने ये S twenty one F E launch किया था इंडिया में अपना सैमसंग एक्सिनोस 2100 चिप के साथ, तब ग्लोबल वेरिएंट में 888 ही दिया जाता था।
कुछ शर्म आया है?
तो अभी आप इसको बचा हुआ स्टॉक मानिए या जो भी आप सोचना चाहे, पहले का माल को अभी मेरे हिसाब से तो चिपका के दे रहे हैं। लेना नहीं लेना आपकी मर्जी है।
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
आठ दो सौ छप्पन दो हज़ार तेईस पचास हज़ार रुपया प्राइसिंग कंपनी ने रखी है। तो क्या आपको लेना चाहिए कि नहीं? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। क्यों, उसका भी मैं आपको कारण देता हूं जो मेरे हिसाब से।
अब पता चल रहा है।
पहला बात है, ये काफ़ी ओल्ड फ़ोन है, Samsung S twenty one F E five G वाला। पहला वाला जो मॉडल है जिसमें एक्सिनोस 2100 मिलता था, वो अभी भी मिल रहा है। वो करीबन बत्तीस हज़ार के प्राइस के आसपास अभी मिल रहा है। ऑफ़र वॉफ़र लगाओगे एक दो हज़ार रुपये का कार्ड डिस्काउंट तो तीस इकतीस हज़ार में मिल जाएगा, तो वो ही ले सकते हैं। हाँ, ये बात है कि उसमें आठ एक सौ अट्ठाईस ही अवेलेबल है, एक सिंगल वेरिएंट में ही मिलता है। लेकिन मैं बीस हज़ार रुपया एक्स्ट्रा क्यों पे करूँ, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। बीस हज़ार रुपया कोई छोटी मोटी अमाउंट तो है नहीं।
डेढ़ सौ रुपया देगा।
और दूसरी बात है कि सैमसंग ने अगर इसका प्राइस पचास हज़ार रुपया रखा है तो कम से कम सैमसंग को 2023 देखते हुए अपने आसपास के कंपनीज क्या हिसाब से लॉन्च कर रहे हैं देखते हुए कम से कम स्नैपड्रैग Snapdragon eight generation one, Snapdragon eight gen one या फिर पचास हज़ार रुपया जो प्राइस डिमांड रखी गई है, मेरे हिसाब से तो एट जेन टू देना चाहिए था। लेकिन सैमसंग सैमसंग है, पहले से ही प्रीमियम दाम लेते रहे हैं, तो मेरे को तो ये जस्टिफाइड एकदम नहीं लगता। और पहला बात है कि कस्टमर ये क्यों ले, ये भी मेरे को नहीं समझ में आ रहा है। कोई भी चीज़ अगर आप लेते हो कोई भी प्राइस में, तो कुछ तो सेंस बनना चाहिए ना। अब मैं आपको इसके कॉन्स बताता हूँ। पहला बात है, कोई भी नया डिज़ाइन नहीं है।
Yeah, boy.
कुछ डिज़ाइन चेंज करते, कुछ न्यू कलर्स में लेके आते नहीं, सेम डिज़ाइन, सेम स्पेसिफिकेशंस, सब कुछ इंटरनली सेम, खाली उन्होंने यहाँ पे SNAPDRAGON 888 दे दिया है। उसमें भी देखिए हीटिंग की इश्यूज आ रही थी जिस जिस फ़ोन में आया हुआ था, लेकिन 888 जो है वो आज के डेट में पच्चीस हज़ार से लेके अट्ठाईस हज़ार के आसपास के फ़ोन में मिल जाते हैं।
क्या बोला तूने?
तो अगर किसी बंदे को अगर SNAPDRAGON 888 वाला ही फ़ोन चाहिए हो, जो कि 2022 का लेटेस्ट प्रोसेसर था, तो वो सैमसंग की तरफ क्यों जाएगा? वो कोई भी दूसरे ब्रांड का फ़ोन ले सकता है जो पच्चीस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार के अंदर में उनको आराम से मिल जाएगा। उसमें भी दो सौ छप्पन जी बी वेरिएंट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दूसरा बात यह है कि पचास हज़ार रुपया ही अगर मेरे को इन्वेस्ट करना है, अगर आज ही लेना है, तो मैं I Q eleven भी ले सकता हूँ, जो पचपन हज़ार रुपया में स्नैप जेन SNAPDRAGON जेन टू दे रहा है। और I Q eleven का एक बार आप स्पेसिफिकेशन देख लो, माइंड ब्लोइंग स्पेसिफिकेशंस है।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
I Q इलेवन आज के डेट में मेरे को तो जस्टिफाइड लगता है। I Q एक सब ब्रांड है वीवो का, बहुत ही अच्छे फ़ोन्स, पावरफुल फ़ोन्स बता बनाते हैं। और सैमसंग ये कैसे भूल गया कि अभी कुछ दिन पहले ही I Q ने इलेवन, I Q ने eleven neo, I Q eleven भी लॉन्च हुआ है और I Q ने अपना नियो सेवन प्रो भी लॉन्च किया है। वो ऑफर के साथ कुछ पैंतीस हज़ार रुपया है अपना ट्वेल्व जी बी और दो सौ छप्पन जी बी में, और कुछ इकतीस हज़ार रुपया के आसपास है अपना एट वन ट्वेंटी एट में, तो वो भी देखना चाहिए।
Thirty two thousand.
और अगर सैमसंग को यही वाला फ़ोन लॉन्च करना था S twenty one F E two thousand twenty three में ही, बिना कुछ चेंजेस किए हुए, खाली उन्होंने एक जो प्रोसेसर बदला है SNAPDRAGON 888 डाला है, तो दूसरे कंपनीज जो पच्चीस हज़ार से अट्ठाईस हज़ार के अंदर में देती है, चलो मानता हूँ सैमसंग का एक तो ब्रांड है, ब्रांड लॉयल्टी भी कुछ मांगती है, तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम ये पैंतीस हज़ार रुपया में दे सकते थे।
पैंतीस हज़ार रुपये में भी अगर ये Samsung S twenty one F E आता, चाहे मैं बेस वेरिएंट की भी बात करूँ एट वन ट्वेंटी एट, तभी मैं बोलता जस्टिफाइड है। क्यों? सैमसंग ब्रांड है और दूसरा ब्रांड जब अट्ठाईस हज़ार के आसपास एट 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 देता है और किसी को अगर सैमसंग में ही जाना है, सैमसंग का यूआई ही पसंद है, तो चलो मैं पैंतीस हज़ार रुपये तक प्रीमियम मान सकता हूँ कि ब्रांड आपसे ले सकता है। लेकिन पचास हज़ार रुपये प्राइस रखने के बाद उसमें भी कुछ बैंक ऑफर्स है दो तीन हज़ार रुपये का, लेकिन अगर पैंतालीस छियालीस हज़ार में भी ये फ़ोन मिले तो मेरे को ये बहुत ही ओवर प्राइस्ड और 2023 के हिसाब से ये प्रोसेसर भी ओल्ड है और जस्टिफाई नहीं करता। हाँ, ये बात अलग है कि बहुत ही लॉयल सैमसंग के जो फैंस हैं, जिनको खाली ब्रांड से मतलब है, कुछ भी पैसे मांग लो दे देंगे, वो अगर लेते हैं तो अलग बात है। लेकिन ये याद रखिएगा कि 888 जो प्रोसेसर है वो 2022 का प्रोसेसर है और 2023 में अगर आप पैंतीस हज़ार के ऊपर या तीस हज़ार के ऊपर भी अगर आप स्पेंड करते हो तो बहुत ज़रूरी है कि आप लेटेस्ट प्रोसेसर लो, जैसे कि स्नैपड्रैगन जेन वन अभी पैंतीस हज़ार के अंदर में मिल जा रहा है। बहुत ही उम्दा प्रोसेसर है, चार एन एम टेक्नोलॉजी में वो बेस्ड है, बैटरी भी कम खाती है, बहुत ही स्मूथ चलती है और उससे भी अच्छा जो है वो जेन टू है। लेकिन जेन टू आपको करीबन पचास हज़ार, पैंतालीस से पचास हज़ार के बीच में आपको मिलेगा। जैसे कि नथिंग टू फ़ोन आने वाला है, वो भी जेन वन के साथ आने वाला है। और वन प्लस ने भी कुछ फ़ोन निकाले हैं, जैसे वन प्लस are, तो वो भी आपका जेन वन प्रोसेसर के साथ ही है, लेकिन उसका भी प्राइस पॉइंट पैंतालीस हज़ार के आसपास है।
One plus eleven R.
तो मैं वही बोलने मांग रहा हूँ कि उससे भी ऊपर प्राइसिंग करके आ, मेरे को तो कोई सेंस बनता नहीं है। तो ये मेरा एक ठो डाउट था जो मैं सबको क्लियर कर रहा था, तो सोचा इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना लूँ और आपसे भी शेयर करूँ। तो चलिए, ये आपके ऊपर है, आपको लेना नहीं लेना, ये मेरा विचार है, आपका विचार कुछ अलग हो सकता है। तो आप मेरे को ज़रूर कमेंट में बताइए कि जो मैंने आपको बात कही है वो सही है कि नहीं है, और आपको ये प्राइस जस्टिफाइड लगता है कि नहीं लगता है। मैं आपका कमेंट के लिए वेट करूँगा और आशा करता हूँ कि आप सबको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा होगा। तो बने रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिएगा। जो सैमसंग का फ़ोन लेना चाहते हैं उनको भी ये वीडियो शेयर कीजिएगा, तो उनको भी एक बात का समझ आए। सैमसंग काम अच्छा कर रहा है, लेकिन यही है कि या तो वो जब लॉन्च करता है तो बहुत ही अग्रेसिव प्राइस में नहीं देते हैं, जैसे आज के डेट में सब कंपटीटर्स दे रहे हैं, बहुत ही प्रीमियम मांगते हैं। या तो फिर जब आ, पुराने फ़ोन्स को रीलॉन्च करते हैं नए चिपसेट के साथ, मतलब नए चिपसेट माने 2022 के चिपसेट के साथ, तो प्राइस जो मांगते हैं वो आ, बहुत ही ज़्यादा मांगते हैं, जिसमें कि आज के जनरेशन का चिपसेट आ सकता है।
तो यही कुछ परमुटेशन कॉम्बिनेशन है जो आपको एज अ कंज्यूमर समझना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज आज के डेट में मार्केट में आ गई है। सेंसिबल बनिए, स्मार्ट बनिए, डाउट हो तो कोई भी यूट्यूबर को पूछिए, छोटे यूट्यूबर हो बड़े यूट्यूबर हो उनको पूछिए। आपका पैसा वेस्ट नहीं होना चाहिए। आपका पैसा जो आप डाल रहे हो, अगर आप पचास हज़ार रुपया डाल रहे हो तो मैं तो बोलूँगा कि आप सेल का वेट करो सितंबर में, आपको आईफोन 13 भी पचपन हज़ार के आसपास मिल जाएगा और आईफोन 14 भी आपको साठ हज़ार के आसपास में मिल जाएगा। तो बंदा वो क्यों नहीं ले। और जितने भी ब्रांडेड फ़ोन्स मैं अभी बोल रहा हूँ जो पचास हज़ार रुपये के आसपास है, आई क्यू क्या आई क्यू इलेवन, वो सब भी थोड़ा सा प्राइस ड्रॉप सितंबर के मंथ में आपको मिलेगा। तो ये सब भी आप कंसिडर कर सकते हो। तो ये आपका पचास रुपये जो आपने डाला है वो वर्थ रहेगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो लग, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात।
मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ।